Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. आज के वीडियो में करेंगे गाइस meme token के ऊपर सबसे बड़ा वीडियो। तीन टोकन shiba inu, pepe और bonk, इनमें से कौन सा टोकन सबसे पहले एक डॉलर जाएगा? प्योरली डेटा के बेस पे, कोई हाइप नहीं, स्टैट्स के बेस पे इस चीज को समझने की कोशिश करेंगे। क्यों? क्योंकि कई लोगों का बोलना है cryptocurrency में तो कुछ भी होता है, तो क्या इस कुछ भी में पॉसिबिलिटी है इन तीनों में से किसी के भी एक डॉलर जाने की, और अगर जा भी सकता है तो कौन सा जा सकता है, उस बारे में बात करेंगे। सबसे पहले meme token की अगर हम बात करते हैं, करेंटली अगर हम लोग देखें तो डॉज कॉइन सबसे ऊपर है, प्राइस में नहीं मार्केट कैप पे। तो कई लोगों को ये मार्केट कैप भी समझ में नहीं आती है। ये सारी चीजों के बारे में आज के वीडियो में आप यहाँ पे समझ जाएंगे। तो वीडियो पसंद आए इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। आप लोगों का क्या ओपिनियन है वो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और cryptocurrency मार्केट के रेगुलर अपडेट्स के लिए टेलीग्राम को अगर ज्वाइन नहीं किया जरूर ज्वाइन करिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। एक एक्सेल शीट आप लोगों के लिए मैंने बनाई हुई है, यहाँ पे इस एक्सेल शीट के अकॉर्डिंग चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। SHIBA, pepe, bonk. सबसे पहले अगर हम प्राइस की बात कर रहे हैं तो इन तीनों को लेने के पीछे प्राइस अगर आप देखो ना तो ऑलमोस्ट एक ही जगह पे है। तीनों में अगर आप देखो तो चार जीरो है, उसके बाद जो नंबर है वो कुछ इधर उधर चल रहा है। मार्केट कैप, जब ये जब ये एक्सेल शीट मैंने बताई है ना, ये डेटा उस हिसाब से हम लोग ले रहे हैं। मार्केट कैप shiba inu की जो है वो है 14.7 बिलियन की, pepe की मार्केट कैप है यहाँ पे 6.13 बिलियन की, bonk की मार्केट कैप है 2.24 बिलियन की। मार्केट कैप अगर आपको नहीं पता तो हम अभी उस बारे में थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। ये जो बुल रन वाला क्या सेक्शन है ये भी थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। अब आ जाते हैं टोटल सप्लाई। तो टोटल सप्लाई का मतलब कितने टोकन बन सकते हैं टोटल। shiba inu की बात करें वो बन सकते हैं three eighty nine, sorry, five eighty nine point five two trillion, Pepe four twenty point six nine trillion, Bonk ninety three point zero five trillion token बन सकते हैं। सर्कुलेटिंग सप्लाई मतलब इनमें से कितने टोकन मार्केट में आ गए हैं, तो shiba inu के पूरे टोकन है, pepe के पूरे टोकन है। bonk की अगर आप बात करें तो sixty seven point four five trillion market में आया है। ब्लॉकचेन शिबा pepe की इथीरियम के ऊपर है जो मेन कॉन्ट्रैक्ट है उनका, और bonk की बात करें तो वो solana के ऊपर है। सबसे पहली चीज ये मार्केट कैप कैसे निकलती है। देखो मार्केट कैप कैसे निकलती है, जितनी भी सर्कुलेटिंग सप्लाई है इस सर्कुलेटिंग सप्लाई को अगर आप प्राइस से मल्टीप्लाई कर दो तो इसकी मार्केट कैप जो है वो निकल के आ जाती है। जैसे कि यहां पे अगर आप देखो ये जो 14.7 है ना, ये ये जो यहां पे बिलियन में है ना, इसी चीज को मैंने यहां पे लिया हुआ है आप लोगों को सिंप्लीफाई वे में चीजों को समझाने के लिए। ये मार्केट कैप समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सिंपल फंडा, प्राइस की सर्कुलेटिंग सप्लाई से मल्टीप्लाई कर दोगे तो मार्केट कैप जो है निकल के आ जाएगी। ये मार्केट कैप बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब आप ये समझो पहले cryptocurrency की अगर हम लोग ओवरऑल बात करते हैं, जब ये वीडियो मैं बना रहा हूं और मैं आप लोगों को लाइव डेटा दिखाता हूं, जब ये वीडियो मैं बना रहा हूं तो cryptocurrency की मार्केट कैप है 2.53 ट्रिलियन डॉलर की, 2.53 ट्रिलियन डॉलर। meme token में सबसे बड़ा टोकन है अभी डॉज, डॉज की मार्केट कैप है 22.5 बिलियन डॉलर की। अब ये जो आप डेटा देख रहे हो ना, ये मैं आपको दिखा रहा हूं 2021 का बुल रन जो पीक में था। ये डेटा है आपका 9 मई का, 10 मई को, 9-10 मई को बिटकॉइन ने अपना ऑल टाइम हाई बनाया था। तो अगर आप देखो उस टाइम पे, उस टाइम के अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखते हैं तो सोलाना की मार्केट कैप थी यहां पे 74 बिलियन डॉलर की, कार्डानो की मार्केट कैप थी यहां पे 72 बिलियन डॉलर की, एक्सआरपी की मार्केट कैप थी यहां पे 59 बिलियन डॉलर की और इथीरियम की मार्केट कैप थी 569 मिलियन डॉलर की। कई लोग समझ रहे होंगे ये क्या बात कर रहा हूं मैं, आगे आप लोगों को समझ में आएगा। तो मार्केट कैप समझना बहुत ज्यादा आप लोगों के लिए जरूरी है। करेंटली अगर आप बिटकॉइन की मार्केट कैप की बात करते हो तो बिटकॉइन की मार्केट कैप है 1.3 ट्रिलियन डॉलर की। अब आप हम चलते हैं हमारी एक्सेल शीट में। देखो अगर इनमें से किसी के भी प्राइस बढ़ेगा तो उसकी मार्केट कैप भी जो है वो यहां पे बढ़ेगी। तो अब मैं आपको जो लॉजिक है वो यहां पे दिखाता हूं। अब अगर आप ये समझो कि shiba inu की मार्केट कैप 14.7 मिलियन डॉलर की है और अगर ये यहां से 100 मिलियन डॉलर हो जाती है, अगर ये hundred hundred billion dollar, sorry hundred billion dollar हो जाएगी, तब shiba inu का प्राइस बैठेगा point zero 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 one six, यानी कि तब यहां पे तीन जीरो जो है आने वाले हैं। अगर शिबा की मार्केट कैप पहुंचती है 100 बिलियन डॉलर की, 100 बिलियन डॉलर अगर आप पिछले बुल रन की बात करो तो बीएनबी और इथीरियम और बिटकॉइन थे खाली उस लीग में। अब हमें पता है इस बार की बुल रन की बात करें तो ऑब्वियस सी बात है मार्केट कैप जो है बढ़ने वाली है। तो अगर हम लोग ये मानते हैं कि shiba inu की मार्केट कैप पांच सौ, पांच सौ बिलियन डॉलर की होगी, तब shiba inu का प्राइस 0.3084 होगा। और अगर shiba inu को एक डॉलर जाना है तो इसकी मार्केट कैप को यहां पे 589 ट्रिलियन डॉलर होना पड़ेगा। तो अगर आपको लगता है shiba inu 589 ट्रिलियन जा सकता है तो बिल्कुल एक डॉलर हो सकता है। बिटकॉइन की करंट मार्केट कैप समझो कितनी है, अब आप अपने आप अंदाजा लगा सकते हो कि यह प्रोजेक्ट कहां जा सकता है। pepe पे चलते हैं। pepe की अगर आप मार्केट कैप 100 बिलियन डॉलर पहुंच जाएगी तब pepe का प्राइस आएगा पॉइंट टू जीरो यहां पे। और अगर pepe की मार्केट कैप 500 बिलियन डॉलर पहुंचेगी तब जाके उसका प्राइस पहुंचेगा point double zero one one. Pepe को अगर जाना है एक डॉलर तो उसकी मार्केट कैप को होना पड़ेगा 420 ट्रिलियन डॉलर की। Bonk की बात करें, अगर Bonk को 100 बिलियन डॉलर गया तब उसकी जो प्राइस है वो आएगा point double zero one four. और अगर Bonk यहां से पांच सौ, five hundred billion dollar market cap करता है तब इसका प्राइस आता है पॉइंट डबल जीरो। और अगर आप Bonk को एक डॉलर जाने की बात करो तो ये एक डॉलर तब जा सकता है जब इसकी मार्केट कैप नाइन सिक्सटी फोर के हिसाब से चलते हैं, चलो सिक्सटी सेवन के हिसाब से सिक्सटी सेवन ट्रिलियन डॉलर होगी। करंट बिटकॉइन की मार्केट कैप अगर आपको लगता है वो 1.3 ट्रिलियन डॉलर है तब बिटकॉइन का ये प्राइस है, तो आपको इन, इस हिसाब से अब समझ में आ गया होगा कि इनमें से कौन सा वो प्रोजेक्ट है जो एक डॉलर जा सकता है। जो बताई जाती है चीजें ना, क्या बताई जाती हैं कि पहले भी तो इतना पंप हुआ था, बिटकॉइन के बारे में भी लोग इतना बोलते थे, डॉज कॉइन के बारे में भी लोग इतना बोलते थे, वो एक डॉलर के नियर अबाउट गया ना। भाई समझो, जब कोई प्रोजेक्ट उस प्राइस पे जाएगा तो उसकी मार्केट कैप भी बढ़ेगी। जब किसी प्रोजेक्ट की मार्केट कैप अगर एक दो मिलियन डॉलर है तो वो वहां से अगर 20 बिलियन डॉलर चला गया तो प्राइस बढ़ सकता है, लेकिन एक लिमिट के बाद मार्केट कैप उतना बढ़ना पॉसिबल नहीं होता। दो मिलियन से 20 बिलियन मार्केट कैप जाना ठीक है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि 20 बिलियन से अब दो ट्रिलियन भी चली जाने वाली है। cryptocurrency में अगर अगले बुलरन की भी बात करूं, कोई टोकन जिसकी मार्केट कैप ट्रिलियन में हो सकती है तो आइडियली वो तीन ही है, या तो बिटकॉइन होगा या इथीरियम होगा या फिर वहां पे solana होगा। इसके अलावा तीसरा नहीं होने वाला। टीथर हो सकता है कुछ हो, अगर ऐसी बहुत इधर उधर कुछ अपडेट आ जाए तो वो हो जाए, इसके अलावा कोई नहीं हो सकता। और ये वही मीम प्रोजेक्ट है जो अगर ट्रिलियन डॉलर में इनकी मार्केट कैप पहुंचेगी तब ये एक डॉलर जाएंगे, और ट्रिलियन में भी छोटा मोटा ट्रिलियन नहीं है, तो एक डॉलर जाना इनका पॉसिबल नहीं है। मुझे पता है कई लोगों को झटका लगने वाला है यहाँ से, कई लोग आएंगे अरे यार तुम्हें नहीं पता है cryptocurrency में कुछ भी होता है। भाई कुछ भी का मतलब ये नहीं होता। मैं कुछ भी का मतलब ये चीज बोल दूं यहाँ पे कि एक दिन डॉज कॉइन जो है वो हजार डॉलर चला जाएगा। प्रैक्टिकली चीजों को समझो, मार्केट कैप के हिसाब से पहले जो पंप हुआ है उस टाइम पे मार्केट कैप इतनी कम थी। अगर आपको लगता है shiba inu, या चलो shiba inu को छोड़ दें, कई लोग बोलते हैं मैं बहुत नेगेटिव shiba inu को बोलता हूं, Bonk को लेते हैं, Bonk में तो हमने बहुत प्रॉफिट अर्न किया। और एक चीज और बोलूं, ये तीनों के तीनों प्रोजेक्ट मेरे पोर्टफोलियो में भी हैं अच्छी मात्रा में।
67 ट्रिलियन अगर bonk की मार्केट कैप होती है तो आप ये समझो बिटकॉइन की मार्केट कैप कम से कम हजार ट्रिलियन की होनी चाहिए। बिटकॉइन की मार्केट कैप अगर हजार ट्रिलियन की हो गई तो पता नहीं कितने मिलियन में बिटकॉइन का प्राइस चला जाएगा। तो प्रैक्टिकली चीजें पॉसिबल नहीं होती हैं। सुनने में बहुत अच्छा लगता है कि पास्ट में इतने एक्स जो है पंप हुआ तो आगे भी होगा, पर जब आप किसी टोकन का प्राइस निकालते हो ना तो उसको मार्केट कैप के हिसाब से चीजों को समझो। किसी भी दूसरे टोकन का अगर आपको प्राइस निकालना है तो आप ये देखो पिछले बुल रन के जो बड़े प्रोजेक्ट थे उनकी मार्केट कैप किस रेंज में गई थी जब उन्होंने अपने ऑल टाइम हाई बनाए थे। जैसे सोलाना के केस में 74 बिलियन गई थी। इस बार भी अगर आप किसी प्रोजेक्ट की मार्केट कैप को जो आपको लगता है टॉप 10 टॉप 20 में है तो वो जा सकता है 50-70 बिलियन पे एक बार मार्केट कैप, तो उस हिसाब से आप उसका प्राइस निकालो। पर अनरियलिस्टिक प्राइस थंबनेल पे लगाने में बहुत अच्छे लगते हैं। अगर मैं भी यहां पे लगाता हूं shiba inu जाएगा एक डॉलर, साथ में मैं चार लाइन और बोल दूं अरे भाई कहने की बात है, किसी की बात मत सुनो। देखो पहले भी तो shiba inu गया था, डॉज के बारे में भी लोग यही बोलते थे, बिटकॉइन के बारे में भी यही लोग बोलते थे, पर वो मार्केट कैप उतनी नहीं थी इतनी। अब अगर आपको लगता है, आपको बिलीव है कि मार्केट कैप इस, इस ट्रिलियन में जा सकती है जहां पे इनकी सप्लाई है, तो बिल्कुल पॉसिबल है इनका एक डॉलर जाना। पर रियलिस्टिक वे में सोचोगे रिजल्ट यहां पे आपके सामने है। रियलिस्टिक वे में सोचो कि अगर आपको ज्यादा से ज्यादा भी कोई चमत्कार हो गया ना तो भी आप 100 मिलियन डॉलर तक यहां पे बात करो ये जा सकते हैं। और अगर 100 मिलियन डॉलर पे जाते हैं तो ये इनकी प्राइस है जो अभी हमें यहां पे 100 बिलियन डॉलर, तो ये प्राइस है इनकी जो हमें आने वाले टाइम में देखने को मिल सकती है अगर 100 बिलियन गया। और 100 बिलियन भी मैं इस हिसाब से बोल रहा हूं कि इस बुल रन में ऑब्वियस सी बात है मार्केट कैप बढ़ेगी, तो ये प्राइस आपको कुछ इनके आते हुए देखने को मिल सकते हैं। अब इसका मतलब ये नहीं है कि bonk जरूरी है 100 बिलियन जाएगा, मैं आपको समझाना चाह रहा हूं यहां से 100 बिलियन डॉलर पे जाने के लिए 2.24 से 100 बिलियन जाना बहुत बड़ी चीज है, पर मैक्सिमम आपको मैं जो पॉसिबिलिटीज है वो यहां पे बता रहा हूं। पर हां, जिस टाइम पे bonk की मार्केट कैप मिलियन में, मिलियंस में थी, 10-20 मिलियन में, वो टाइम पे इसने मल्टीपल जीरो किल की है, पर अब यहां से किल कर पाना बड़ा मुश्किल है। तो I hope चीजें जो है आप लोगों को यहां पे क्लियर हुई होंगी। कुछ लोग ऐसे हैं जिनको चीजें क्लियर नहीं हो सकती, वो एक अपने अलग ही दुनिया में रहना चाहते हैं जहां से उनको लगता है कि हम हजार रुपए लगाएंगे और वहां से हम लोग करोड़पति बन जाएंगे। तो देखो वो पॉसिबल नहीं है, सोचने में बहुत अच्छा लगता है, पर हाँ तब हो सकता है खाली कि आपने किसी ऐसे टोकन पे बिट करी जो मिलियंस में है और कल को वो बिलियंस में चला जाए उसकी मार्केट कैप, तो जरूर पॉसिबल है कि हजार डॉलर लगा के आप करोड़पति बन जाते हो यहाँ पे। पर ऐसा तभी हो सकता है जब आप या तो वो टोकन बनाने वाले हो या आप उस टोकन की अर्ली इन्वेस्टर हो या फिर आपको यह पता हो कि उस टोकन में आने वाले टाइम में कुछ बड़ा होने वाला है और इतना फंड उस टीम के पास पड़ा हुआ है जहां से वो उसको प्रमोट करके या उसको मार्केटिंग करके पंप करने वाले, अदरवाइज ऐसा नहीं होता है।
अचानक से चीज़ों के प्लेसमेंट चेंज हो गए होंगे। एक्चुअली जो अभी आप पार्ट देख रहे हो ये पार्ट बाद में रिकॉर्ड किया और इससे पहला वाला जो पार्ट था वो पहले रिकॉर्ड किया था। तो एक पूरे वीडियो में एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है जिसके बारे में मैं भूल गया, दैट इज बर्निंग. उसको ऐड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि नहीं तो बहुत सारे क्वेश्चन उससे रिलेटेड आएंगे। तो देखो एक चीज़ आप लोगों को मैं और समझाता हूँ यहाँ पे, आई गेस ज़्यादातर लोगों को पता होगा, जिसको नहीं पता उसे भी समझ में आ जाएगा यहाँ पे। तो बर्निंग का एक इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है मीम कॉइन के ऊपर। तो अगर आप SHIBA inu का एग्जाम्पल लें, अगर आप SHIBA inu की बात करते हो तो SHIBA inu की अगर आप टोटल मार्केट कैप देखते हो ना, तो हम लोग जो बात करते हैं SHIBA inu की सर्कुलेटिंग सप्लाई की, वो है 589 ट्रिलियन। एक्चुअल में जब शिबा बनाया गया था तो SHIBA inu था 1000 ट्रिलियन का। तो SHIBA inu को 1000 ट्रिलियन के बाद क्या किया, उसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई कम करने के लिए उसको बर्न किया गया। बर्न करने का मतलब होता है कि आप टोकन को एक ऐसे एड्रेस पे भेज देते हो जिस एड्रेस से वो टोकन वापस नहीं आ सकते, नल, बेसिकली नल एड्रेस होता है। तो अगर आप यहां पे देखोगे SHIBA inu हंड्रेड, थाउजेंड ट्रिलियन है, थाउजेंड ट्रिलियन में से अगर हम लोग देखें तो 41% जो है बर्न हो चुका है और 41% बर्न होने की वजह से यानी कि 410 ट्रिलियन बर्न हो चुका है। तो वो बर्न होने के बाद जो है वो सर्कुलेटिंग में 589 ट्रिलियन यहां पे बचते हैं। एक और कॉन्सेप्ट जो कई बार यूज किया जाता है वो ये है कि SHIBA inu की बर्निंग अगर इसी हिसाब से चली भी, चलती भी रही तो भी कितनी हो जाएगी। देखो बर्निंग, हम लोग क्या बात कर रहे हैं कि SHIBA inu की मार्केट, मैं SHIBA inu का एग्जांपल यहां पे ले रहा हूं क्योंकि बाकी टोकन में इतनी बर्निंग होती नहीं है जो हमने जिन बाकियों को दो को ऐड किया है। SHIBA inu की अगर आप बात करो तो आपको यह भी समझना पड़ेगा कि अगर बर्निंग हो भी रही है, चलो बर्निंग कितनी हो जाएगी, 41% टोटल बर्निंग हुई है, मान लो यहां से 90% बर्निंग हो जाएगी। अगर 90% भी यहां से बर्निंग हो जाती है तो भी उसके बाद 100 ट्रिलियन टोकन बचते हैं। 100 ट्रिलियन भी अगर टोकन यहां पे बचे तो आप समझो एक डॉलर पे अगर जाना है तो भी सर्कुलेटिंग सप्लाई के हिसाब से 100 ट्रिलियन मार्केट कैप होनी पड़ेगी। 100 ट्रिलियन cryptocurrency की मार्केट कैप 1.32 ट्रिलियन आज की डेट में बढ़ जाएगी, कितनी हो जाएगी पता? अगर आपको लगता है कि cryptocurrency की मार्केट कैप से भी बहुत ज्यादा SHIBA inu की अकेले की मार्केट कैप हो जाएगी तो ये सारी चीजें पॉसिबल है। इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, पर इसको भी अगर आप प्रैक्टिकली प्ले करेंगे तो आप लोगों को जो है यहाँ पे चीजें समझ में आएंगी। अब मुझे आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या पॉसिबिलिटी है।
क्या एक डॉलर ये टोकन जा सकते हैं या नहीं जा सकते, या कोई और कॉन्सेप्ट है आपके पास, या और कोई आप बताना चाहते हैं जिस तरीके से आपको लगता है ये बिल्कुल जा सकते हैं, जरूर एक बार कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एक और चीज ऐड कर दूं, एक और कॉन्सेप्ट कई बार यूज किया जाता है, हम आज की बात थोड़ी कर दें, हम तो आज से 20 साल 30 साल की बात कर दें भाई, 20 से 30 साल तक ये टोकन भी नहीं रहने वाले हैं जिनके बारे में हम बात कर रहे हैं। उस टाइम पे एक दो चीजें ही रहेंगी, वो है बिटकॉइन या रहा तो इथीरियम, बाकियों का अता पता भी नहीं होगा। नहीं अगर आपको लगता है मैं गलत बोल रहा हूं तो पुरानी हिस्ट्री उठा के देख लो पिछले 10 साल की, पिछले 10 साल में कितने टोकन रहे हैं, कितने गायब हो गए, आप लोगों को समझ में आ जाएगा अगर आप पास्ट हिस्ट्री यहाँ पे देखोगे। तो आई होप चीजें जो हैं आपको यहाँ पे क्लियर हुई होंगी। कुछ भी अगर कमेंट में आप बताना चाहते हैं, कुछ फीडबैक है, ये भी बोलना चाहते हैं कि मैं बेवकूफ हूं, जो भी कुछ है जरूर एक बार कमेंट बॉक्स में बताइएगा मुझे। तो वीडियो पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। cryptocurrency मार्केट के रेगुलर अपडेट्स के लिए टेलीग्राम को अगर नहीं ज्वाइन किया जरूर ज्वाइन करिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you friends.